नमस्कार, News4Nation देख रहे हैं और मैं हूं आपके साथ रंजन सिंह। खबर है विंटर से जुड़ी हुई, यानी कि सर्दी से जुड़ी हुई। सर्दियों में जो लोग प्लेन से ट्रेवल करते हैं उनके लिए ये खबर बेहद ज़रूरी है। आपको बता दें कि ट्रेन समर वेकेशन, समर में, गर्मी में और ठंडे में जो शेड्यूल है वो बदल दिए जाते हैं एरोप्लेन के, और अब चंडीगढ़ के लिए जो है सीधा प्लेन patna से उड़ेगी। आपको पूरी जानकारी हम विस्तार से देते हैं कि आखिरकार विंटर में क्या कुछ बदलाव किया गया है। Patna Airport ने अपना विंटर फ्लाइट शेड्यूल जारी कर दिया है। नए विंटर शेड्यूल में 10 जोड़ी नए विमानों को शामिल किया गया है। फिलहाल 1 नवंबर से 30 नवंबर तक ही यह शेड्यूल जारी रहेगा। नए शेड्यूल में 130 विमानों को रखा गया है, जबकि पहले से 110 विमान ही शेड्यूल में शामिल थे। इस बार 20 नए विमान को शेड्यूल में शामिल किया गया है। नए शेड्यूल में इंडिगो के 32 विमान को रखा गया है, वहीं गो एयर के 11 विमान, स्पाइस जेट के 13 विमान, एयर इंडिया के 7 और विस्तारा के 2 विमान नए विंटर शेड्यूल में रखे गए हैं। दिवाली और छठ के अवसर पर bihar आने वाले लोगों को अब वापस लौटने से ज़्यादा परेशानी नहीं होगी। दरअसल Patna Airport ने अपना विंटर फ्लाइट शेड्यूल जारी कर दिया है। नए विंटर शेड्यूल में 10 जोड़ी नए विमानों को शामिल किया गया है। फिलहाल 1 नवंबर से 30 नवंबर तक यह शेड्यूल जारी रहेगा। नए शेड्यूल में 130 विमानों को रखा गया है, जबकि पहले से 110 विमान ही शेड्यूल में शामिल थे। इस बार 20 नए विमान को शेड्यूल में शामिल किया गया है। नए शेड्यूल में इंडिगो के 32 विमानों को रखा गया, वहीं गो एयर को 11 विमान, स्पाइस जेट के 13 विमान, एयर इंडिया के साथ और विस्तारा के 2 विमान नए विंटर शेड्यूल में रखे गए। हालांकि यह शेड्यूल 30 नवंबर तक ही रखा गया है। बाद में विमानों की संख्या घटाई भी जा सकती है। विंटर सीजन में दिल्ली, मुंबई, अहमदाबाद, चेन्नई, हैदराबाद, पुणे, कोलकाता, गुवाहाटी, अमृतसर इन तमाम जगहों पर उड़ान है। तब अब तक सबसे अधिक विमान को इस बार के शेड्यूल में रखा गया है। बता दें कि विंटर शेड्यूल में सबसे पहले विमान की संख्या 110 अधिकतम थी और इस बार 130 तक पहुंच गई है। सबसे खास बात यह है कि इस बार विंटर सीजन में चंडीगढ़ के लिए सीधी उड़ान दी जाएगी। नए शेड्यूल में इंडिगो के साथ गो एयर के 4, एयर इंडिया के 2 नए फ्लाइट को रखा गया है। नए विंटर शेड्यूल के जारी होने से त्यौहार के बाद वापस अपने गंतव्य स्थानों पर जाने वाले यात्रियों को काफ़ी सहूलियत होगी। दरअसल त्योहारों के समय भीड़ भाड़ बढ़ जाने के कारण फ्लाइट संख्या कम फ्लाइटों में दरअसल त्योहारों के समय में भीड़ बढ़ जाने के कारण फ्लाइट की संख्या कम पड़ जाती है। ऐसे में 10 जोड़ी नए विमानों की शुरुआत होने से यात्रियों को काफ़ी राहत मिलेगा। हालांकि यात्रियों की भीड़ बढ़ने की वजह से अभी भी यात्रियों को काफ़ी महंगे रेट पर टिकट मिल रहे हैं।
तो तमाम जो लोग छठ और दिवाली में घर आ रहे हैं उनके लिए बेहद आसान हो गया है, क्योंकि विमानों की संख्या बढ़ा दी गई है। विंटर शेड्यूल में जो है इस बार विमानों की संख्या काफ़ी 110 पहले थी, लेकिन इस बार 130 कर दिया गया है। तो कहीं ना कहीं जो लोग आएंगे उनके लिए राहत होगी और जो लोग छठ और दिवाली में वापस जाना चाहेंगे उनको आसानी हो। हालांकि किराया फिलहाल अभी महंगा ही है, लेकिन फ्लाइटों की संख्या लोगों की सहूलियत के लिए बढ़ा दिया गया है। Patna Airport से अब सीधे चंडीगढ़ के लिए भी फ्लाइट उड़ेंगी। और भी अपडेट्स देंगे news4Nation के साथ। नमस्कार।